Chhath puja का नियम नहाए खाए से चालू हो जाता है। यहाँ हम खरना का प्रसाद खाने आए हैं। तो खरना का प्रसाद में खीर और रोटी बनता है और दूसरे दिन से उपवास फिर रहता है। तो जिसके यहाँ उपवास है उसके यहाँ हम सुबह सुबह स्नान करके और प्रसाद बनाने के लिए आ गए हैं। इसमें चाय और पानी नहीं पिया जाता है, बिल्कुल उपवास आया जाता है और बिल्कुल स्वच्छ तरीके से प्रसाद बनता है। पूरा घर धुलाता है, बर्तन सब धो के तब बनाया जाता है और उसमें गेहूँ का आटा और गुड़ से बनाया जाता है और घी में तला जाता है। तो यह बहुत ही छठ पर्व का फ़ेमस प्रसाद है। इसे खाने के लिए सभी लोग मांग के भी खाते हैं। तो यहाँ देखिए हम सुबह से सात बजे से प्रसाद बना रहे हैं और यहाँ देखिए अब सूप भी सजाने का तैयारी हो रहा है। अब लगभग एक बज गया है और अब हम घर में जाएँगे। प्रसाद बन गया, दो दो जगह हम लोग बनाए थे प्रसाद और घर जाकर सभी काम घर का भी करके थोड़ा सा आराम किए और फिर शाम को अर्घ देने के लिए तैयार हुए जल्दी से और उसके बाद अब घाट की ओर जा रहे हैं हम लोग सब कोई। सूरज भगवान को, डूबते सूरज को अर्घ पड़ता है। ये देखिए हमारे पीछे कितना भीड़ है यहाँ पे और सभी लोग सूरज को अस्त होने का इंतज़ार कर रहे हैं और सूरज धीरे धीरे अस्त हो रहा है। व्रतधारी लोग पानी में सूरज भगवान की उपासना में खड़े हुए हैं और अब सूरज ढल रहा है। अब शाम का अर्घ देना शुरू हो गया है और सभी लोग जल दे रहे हैं और सूरज भगवान अब देखिए डूब रहे हैं। कितना अच्छा सुंदर दृश्य लग रहा है, बिल्कुल लालिमा छा रहा है और देखिए अब डूब गए हैं। अब सभी लोग घर लौट रहे हैं और सुबह में साढ़े पाँच बजे भोर को स्नान करके फिर घाट के पास आ गए हैं। और यहाँ देखिए ईख का मंडप बना हुआ है और व्रतधारी लोग पानी में खड़े हैं और सभी जगह छठ मैया का गीत गाया जा रहा है और सूरज भगवान से विनती किया जा रहा है कि आप जल्दी निकलिए सूरज भगवान और दर्शन दीजिए।
और इसी के साथ सूर्य भगवान देखिए निकलना शुरू कर दिए, बिल्कुल लालिमा दिख रहा है और सूर्य भगवान को अर्घ देना चालू हो गया है। इसमें गाय का दूध से अर्घ पड़ता है और अगर दूध नहीं है तो नर्मदा जल से या गंगा जल जो पवित्र नदी है उसी से जल दिया जाता है। और यह तीन चार दिन का यह नहाए खाए से हो जाता है, चार दिन का छठ पर्व। और बिल्कुल चारों तरफ़ देखिए नदी के उस पार भी सभी लोग छठ कर रहे हैं। और सूप में अर्घ पड़ने के बाद देखिए सुहागन स्त्री को सिंदूर नाक से लगाया जा रहा है और एक दूसरे को सिंदूर लगाकर माद भी किया जा रहा है। लास्ट में पूर्णाहुति में हवन किया जाता है परिवार के लोग और जो लोग भी जाते हैं हवन में सामग्री डाल के हवन करते हैं। और देखिए इस तरह से अब प्रसाद वितरण भी हो रहा है और व्रतधारी भी प्रसाद और शरबत पीकर अपना व्रत तोड़ती हैं। और कुछ लोग देखिए यहाँ जाना चालू कर दिए हैं और कुछ लोग तैयारी कर रहे हैं जाने के लिए। और ये देखिए नदी में साइबेरियन पक्षी भी इस समय बहुत आते हैं। अब हम अपना छठ पर्व का ब्लॉग यहीं समाप्त करते हैं। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मेरा शॉर्ट ब्लॉग भी छठ का डाला हुआ।